हमारे शरीर को भगवान का मंदिर के शास्त्र पर जोर रखी है। मुख्य कारणों क्यों ईसाइयों नहीं करना चाहिए मनोरंजन यौन पापों डॉट के शास्त्र पर जोर रखी है। मुख्य कारणों क्यों ईसाइयों नहीं करना चाहिए मनोरंजन यौन पापों। यह कहा गया है पलायन यौन अनैतिकता। हर पाप है कि एक आदमी और एक औरत करता है बाहर शरीर है, लेकिन वह प्रतिबद्ध है जो व्यभिचार पापों को अपने ही खिलाफ शरीर। या आपको पता नहीं है कि आपके शरीर के मंदिर के पवित्र आत्मा जो है में तुम, जिसे तुम परमेश्वर की ओर से हैं और आप अपने खुद के नहीं हैं। आपके लिए गए थे एक कीमत पर खरीदा है, इसलिए परमेश्वर की महिमा में अपने शरीर और अपने आत्मा जो परमेश्वर का है। एक कुरिन्थियों छह अठारह बीस डॉट सबक भगवान आवश्यक अपने बच्चों के लिए सम्मान के साथ उसे पवित्रता के शरीर, मन और आत्मा वास्तव में इंजील की घोषणा की है कि हमारे शरीर है मंदिर के पवित्र आत्मा। एक कुरिन्थियों छह बजकर उन्नीस मिनट। इसलिए यह हो जाता है सादा है कि भगवान की सराहना करते नहीं होगा कि लोगों का मनोरंजन यौन पाप है, लेकिन वह न्याय करेगा उन्हें। इसलिए यह महत्वपूर्ण है कि हर बच्चे को भगवान के विचार यह एक महत्वपूर्ण बात को बनाए रखने के लिए जीवन की पवित्रता। यौन अनैतिकता एक घृणा है भगवान के लिए और हर बच्चे को भगवान की पर विचार करना चाहिए। यह एक प्लेग और यह से भागो। यहोवा का सम्मान करेंगे कि लोग उसे सम्मान के साथ उनके शरीर और आत्मा, लेकिन वह निंदा करेंगे पापी के लिए नरक के गड्ढे जब तक पछतावा। प्रार्थना, प्रिय भगवान, मैं समझते हैं कि यौन पाप एक घृणा है आपके लिए, इसलिए मैं बंद करना चाहते हैं अपने जीवन में अभ्यास। मैं के लिए माफी चाहता हूँ उन यौन पाप है कि मैं के लिए प्रतिबद्ध है। अतीत में मैं अब कर रहा हूँ निर्धारित करने के लिए एक पवित्र जीवन जीते हैं, इससे पहले कि आप मैं मनोरंजन नहीं करेंगे यौन पाप नहीं, पर अब से मैं से बचना होगा कि कुछ भी भ्रष्ट कर सकते हैं मेरे मन में। मैं बंद हो जाएगा अपने सभी अनैतिक गतिविधियों। मैं हो जाएगा होश की पवित्रता और मैं अपना सर्वश्रेष्ठ करने के लिए यह अभ्यास। कृपया भरने के साथ मुझे अपनी पवित्र आत्मा है और मुझे सशक्त करने के लिए सही काम करते हैं सभी समय पर। के अंत में अपने सांसारिक रेस मुझे के साथ सम्मानित किया अपने सम्मान के पदक के लिए स्वर्ग में खड़े नेकी से आपके साथ के लिए मैं यीशु मसीह के नाम से मैं अनुरोध करता है। आमीन।